Farhad legend Samji,
Farhad Nolan Snyder Samji,
Farhad Samji, Nolan Samji.
Snyder Samji.
Yes.
अब समझ में आया कि एलियंस हमसे कभी मिलने क्यों नहीं आते।
तो भाई लोग, ये वीडियो किसी के भाई किसी के जान की रिव्यू वीडियो नहीं होने वाली है। ये वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों farhad samji को FNSCS यानी कि Farhad Nolan Snyder Chad Samji कहा जाता है, और इस चीज के लिए हम किसी के भाई किसी की जान मूवी को ही उठाकर एग्जाम्पल्स के साथ समझेंगे। तो बिना टाइम पास किए हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आते हैं मूवी के डायलॉग्स पर। तो मूवी में इतने माइंड ब्लोइंग डायलॉग्स हैं कि एक बार के लिए तुम भी सोचोगे कि डायलॉग्स का इंसेप्शन है, यानी कि तुम सपना देख रहे हो या फिर एक्चुअली में ऐसे डायलॉग्स लिखे गए हैं। एग्जाम्पल्स तो तुम्हें ट्रेलर में दिख गए थे। एक रेसिस्ट वाला डायलॉग था जो कि एक्चुअली ढंग का था कह सकते हो, बट बाकी के जो डायलॉग्स थे उसके लिए हमारा पैंडा जो है वो कुछ कहना चाहता है। हाँ पैंडा भाई कहो। जोक्स में नहीं था दम, जोक्स में नहीं था दम, बाजीराव सिंघम। अबे बे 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 ये नहीं था, लेकिन खैर तुम लोग रेफरेंस समझ गए होगे। स्टोरी की बात करें तो ऑनेस्टली मैंने वीरम नहीं देखी है, बट ट्रेलर देखकर काफी स्टोरी प्रेडिक्टेबल थी। फर्स्ट हाफ में एक्चुअली में मुझे SRK के दिलवाले मूवी का सामजी वर्जन देखने को मिला, थोड़े बहुत चेंजेस के साथ ऑफकोर्स, इसीलिए मैं कह रहा हूँ सामजी वर्जन। और सेकंड हाफ में चेन्नई एक्सप्रेस का नोलन सामजी वर्जन था। अब मैं ऐसा कह रहा हूँ कि तुम लोग बोलोगे कि सलमान भाई SRK की कॉपी कर रहे हैं, ये बोल रहे हो तुम, तो नहीं भाई मैं ऐसा बात नहीं कर रहा। यहाँ एक्टर्स की बात तो हो ही नहीं रही है अभी, मैं यहाँ नोलन सामजी की बात कर रहा हूँ। उसके बाद मुझे ये बताओ कि भाई की इस लुक के बारे में किसने सजेस्ट किया है उनको कि स्टार्टिंग में बड़े बाल फिर एंड में छोटे बाल, बट जिसने भी सजेस्ट किया इसे farhad samji ने अप्रूव किया होगा। तो भाई के लुक को देखकर मुझे क्रिस्टोफर नॉलन की टेनेट वाली मूवी की फीलिंग आ रही थी। क्यों आ रही थी ये बताता हूँ। तो जैसे जैसे टेनेट मूवी प्रोग्रेस करती है वो टाइम में एक्चुअली पीछे की तरफ चलती है, राइट। तो वैसे ही भाई भी टाइम ट्रेवल करते हुए अपने लुक्स के हिसाब से पीछे की तरफ जाते जा रहे थे। स्टार्टिंग में वो थोड़े आज के जमाने के भाई लग रहे थे, लेकिन जैसे जैसे मूवी प्रोग्रेस करती है वो 2000s के भाई वाले लुक में पहुंच जाते हैं। तो ये क्लेवर राइटिंग नहीं है तो और क्या है भाई, तुम बताओ मेरे को। ये क्रिस्टोफर नॉलन शिट है। अब मुझे पसंद आई कि नहीं आई वो मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये जो उन्होंने लिखा है ना भाई, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तुमको यह पता होगा कि जेम्स कैमरून ने अवतार मूवीज के लिए नई टेक्नोलॉजी का इन्वेंशन किया था जिससे कि वो अपनी मूवीज को और अच्छे से शूट कर सके। तो वैसे ही कैमरून सामजी ने इस मूवी के लिए एक ऐसी टेक्नोलॉजी का इन्वेंशन किया जिससे 100 मीटर दूर खड़े लोग से एकदम नॉर्मल वॉइस में बात कर सकते हैं। अगर तुम समझ नहीं रहे हो कि मैं कौन सी सीन की बात कर रहा हूँ, जिसमें भाई 100 मीटर दूर एक घर के छत पर खड़े MLA से नॉर्मली बात करते हैं, ऐसे ही सामजी को ऑल इन वन डायरेक्टर नहीं करते। मूवी में एक चीज चैड स्केलेंस्की जो कि जॉन विक मूवीज के डायरेक्टर है, तो उनके लेवल की थी और वो थी एक्शन। अब जॉन विक की मेट्रो सीन से इंस्पायर होकर इन्होंने भी एक मेट्रो सीन दिया, वो भी दिल्ली मेट्रो का, जिसमें भाई एक नहीं 20-25 गुंडों से लड़ रहे हैं और उन्हें हरा दिया, जो कि नॉर्मल सी बात है भाई, उसके लिए मैं कंप्लेन नहीं कर रहा। बट मैं एक बार के लिए जरूर होप कर रहा था कि यहाँ पे मुझे एक वन शॉट सीक्वेंस देखने को मिले इस फाइट में, लेकिन लगता है मैं ही कुछ ज्यादा होप कर गया।
खैर उसके बाद भाई इसी सीन में आगे चलकर वो जो उनके भाई आते हैं बाइक से और बाइक जो दूसरे मेट्रो से टकराती है, भाई वो सीन को देखकर मुझे एक्चुअली में GTA Vice City की ग्राफिक्स से याद आ गया। वैसे वो जो तुम लोग बोल रहे थे जो भाई बिल्डिंग गिराते हैं, तो नहीं भाई, तो farhad samji इतनी भी अनरियलिस्टिक राइटिंग नहीं करते हैं। वो बिल्डिंग को एक्चुअली बॉम्ब से उड़ाया गया था और भाई वहां पे खड़े रहते हैं। सामजी ने ये लिखा कि भाई को कोई भी ईंट पत्थर नहीं लगने वाली है, इसीलिए भाई वहां पे खड़े रहते हैं। भाई अपने एक हाथ से गाड़ी उठा ले रहे हैं और यहाँ यार मुझे खाली सिलेंडर उठाने में दो हाथ लग जाते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ कि भाई farhad samji ने इस सीन को क्या खाकर लिखा था? और भाई ऐसी बहुत सारी सीन्स है जिसको लेकर मैं बोल सकता हूँ कि भाई ये इन्होंने क्या खाकर या सूंघ कर या चाट कर या पी कर इन सीन्स को लिखा था। वैसे एक चीज मुझे पसंद आई कि इस मूवी में कैमरा पैन आउट कर रही थी जब भी फाइट सीक्वेंसेस हो रहे थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि फरहाद नोलन सामजी को अब चैट्स के लेंस की बहुत ज्यादा भाग गए हैं और इसीलिए अब उन्हें एक्शन मूवीज डायरेक्ट करनी चाहिए, कॉमेडी को छोड़कर, स्पेशली हेरा फेरी को छोड़कर। इस मूवी की राइटिंग इतनी ज्यादा अच्छी है कि सामजी ने बहुत ही चालाकी से सलमान भाई की एक्टिंग का मजाक बना दिया और सलमान भाई ने उस सीन को आराम से शूट भी कर लिया। और तुम समझ रहे हो कि मैं किस सीन की बात कर रहा हूँ, नहीं समझ रहे हो तो बता दूं, वो जब pooja hegde कहती हैं कि वो साउथ इंडियन वाले खुल के अपना इमोशंस दिखाते हैं, तो भाई भी अपने एक्टिंग की रेंज को दिखाते हैं। और ये चीज देखकर मुझे एक्चुअली में बहुत ज्यादा गुस्सा आया कि यार इतनी सच्चाई और भाई ने कैसे शूट कर लिया इस चीज को, जबकि हम सलमान भाई को मूवी में रोते हुए देख रहे हैं जिसमें उनकी पूरी आंख लाल है, उनकी आंखों से आंसू गिर रहे हैं, तो भाई की तरफ से फुल एफर्ट है। इसके अलावा दग्गुबाटी वेंकटेश, जगतपति बापू, इन्होंने अपना काम बहुत ही सही से किया है। इनके कैरेक्टर्स को जैसा लिखा गया था उस हिसाब से इनकी काम बहुत ही अच्छी थी। बट मैं इन तीन लोगों की एक्टिंग के लिए इन्हें मैं एक फिल्म फेयर अवार्ड देना चाहूंगा। मतलब एक बार के लिए तो WWE superstars भी इनकी एक्टिंग को देखकर शर्मा जाए कि भाई इतनी रियल एक्टिंग ये लोग कर कैसे रहे हैं। और भाई last but not the least Virendra Singh की एक्टिंग, भाई इन्होंने इंडिया के लिए गोल्ड मेडल्स जीते हैं, तो मैं इनके लिए कुछ नहीं बोलने वाला, बट आप लोगों ने रिव्यूज में सुन लिया होगा कि इन्होंने कैसी एक्टिंग की है। मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि सलमान भाई को मूवी में इनपुट देना चाहिए था, क्योंकि अगर आप इंटरव्यूज देखोगे तो उन्होंने भी उतनी ज्यादा एफर्ट नहीं डाली इस मूवी को प्रमोट करने के लिए। बस जैसा है भाई है, देख लो तुम लोग समझ जाओ। मूवी में एक्चुअली पोटेंशियल थी, मूवी की स्टोरी अच्छी हो सकती थी, जैसे कि वो फायरिंग वाला सीक्वेंस था, और अगर वो एक्चुअली में उस टाइम में हो जाता ना भाई, मूवी बहुत ही ज्यादा डार्क टोन पकड़ सकती थी। लेकिन भाई farhad samji ने अपने हिसाब से मूवी की स्टोरी की चॉइस की और कहा नहीं ऐसा तो मैं नहीं होने दूंगा, हॉलीवुड से इंस्पिरेशन जरूर लूंगा लेकिन मैं मूवी अपने हिसाब से ही बनाऊंगा, और इसीलिए उनको कहा जाता है FNSCS। तो यार बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस टाइप की वीडियोस मैं बनाता नहीं हूँ। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं जो नॉर्मली वीडियोस बनाता हूँ उसके लिंक आपको ऊपर में फ्लैश हो रहे होंगे, तो आप लोग जाओ तो चेकआउट कर लेना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and keep loving India and dear ones.
400 साल पुराना एंटीक था।
Thank God, मुझे ऐसा लगा नया था।
Wait a minute.
तोड़ दी मेरी घड़ी, तोड़ दी। अरे मेरे दादा
बच गए, बच गए। महंगी नहीं, पुरानी, मैंने सोचा नहीं।